हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप लोग काफी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में लगे होंगे। इस तैयारी को जांचने के लिए और बेहतर बनाने के लिए आप लोग के डिमांड पर आज मैं लेके आया हूं Sociology यानी समाज शास्त्र का Official Model Paper. जैसे कि काफी स्टूडेंट मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे Sociology पर और फाइनली आप लोग का रिक्वेस्ट ना सुना जाए, ऐसा हो सकता है। जैसे कि मैंने आप लोग से वादा किया कि पांच पांच सेट जो कि बोर्ड रिलीज करता Official Model Paper, उसी का हम लोग solution आप लोग को देंगे। प्रत्येक सब्जेक्ट के आपको पांच पांच सेट मिलने वाला है, इसकी गारंटी रख लीजिए, ठीक है। और मैं गारंटी करता हूँ ये पांच सेट कंप्लीट करते हैं आपकी तैयारी लगभग 90% जो है सिर्फ और सिर्फ इस model paper से हो जाएगी। अगर तैयारी बिल्कुल जीरो है, सारे पेपर आप लोग अच्छी तरह से देख लेंगे। मैं इसका प्लेलिस्ट बना चुका हूँ class 12 Official Model Paper नाम से, आप लोग डिस्क्रिप्शन चेकआउट करेंगे तो वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, या फिर प्लेलिस्ट में जाकर के आप लोग सारे model paper को देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग जो है ये सेट 1 को कंप्लीट करेंगे। इस तरह 5 सेट मिलेगा, Sociology, साइकोलॉजी, जो भी आपके सब्जेक्ट है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, प्रत्येक सब्जेक्ट के हम लोग यहाँ पे जो है कंप्लीट करने वाले हैं आर्ट्स के सारे सब्जेक्ट की, ठीक है। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। बस आप सभी से छोटी सी एक डिमांड और रिक्वेस्ट यही है कि आप लोग अधिक से अधिक इस क्लास को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक बच्चे जुड़ सके और आपकी डिमांड पर सारी ख्वाहिशें पूरी किया जाए, ठीक है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। और कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह दी गई है, देख पा रहे हैं, 100 आपको ऑब्जेक्टिव मिलेगा और 30 जो रहेगा 2 मार्क्स का क्वेश्चन, और ये कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन का पैटर्न है। समय सीमा आप लोग को तो पता ही होगा, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं। बाकी जो चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ ही साथ आप लोग इस वीडियो को लाइक करना। आप लोग लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं बनना, आप लोग को लाइक करते रहना है बिना बोले, ठीक है। स्टार्ट करें फर्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या पूछ रखा हम लोग करें कि किन्होंने समाज शास्त्र को सामाजिक ऐस्थेटिक एवं सामाजिक गैतिक में बांटा है। तो बताएंगे आप लोग इस फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या करोगे। तो अगस्त कॉम्टे, आंसर हमारा बी बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि हम लोग को यहाँ पे 100 ऑब्जेक्टिव करना है। तो मैं चाहूंगा कि जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चन को कवर किया जाए, ज्यादा टाइम ज्यादा टाइम हम लोग वेस्ट ना करेंगे, ठीक है। सीधा सीधा क्वेश्चन आंसर करेंगे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन का हम लोग को, बिहार के किस मुख्यमंत्री ने बालिका के लिए स्नातक में निःशुल्क शिक्षा कानून जो बनाया था, तो आपको पता होना चाहिए जो थे नीतीश कुमार, है ना। ऑप्शन ए हम लोग का जो थे क्या मतलब है अभी, है ना, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे को क्वेश्चन 3 पूछ रखा है, सोसाइटी नामक पुस्तक जो है इसके लेखक कौन है। चलिए इस पुस्तक के लेखक की बात करें तो अपना आंसर जो होगा ऑप्शन सी माइकेवर एवं पेज, बिल्कुल आप लोग को जो है आंसर सी पे ही करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 4 पूछ रखा है आप लोगों को, भारतीय पौराणिक कथाओं में वर्षा देवता जो कौन है। वर्षा देवता की बात करें तो पता होना चाहिए हम लोग को जो राइट आंसर जो हम लोग किताब वगैरह पढ़ते आ रहे हैं इंद्र के बारे में, इंद्र को वर्षा देवता के नाम से जानते हैं ना। आंसर ए हम लोग को जो है करेक्ट करना है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग को नेक्स्ट क्वेश्चन 5 पूछ रखा है कि किस भारतीय महिलाओं को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो बताएंगे आप लोग फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो आप लोग को करेक्ट आंसर करना है वो हो जाएगा ऑप्शन डी लगाना है, मदर टेरेसा। क्या हो जाएगा आंसर, मदर टेरेसा। सबने बता रखा। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का हम लोग को, महिलाओं को घरेलू हिंसा से बचाने के लिए कानून किस वर्ष पारित हुआ था। बताओ 6 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या करोगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताना आप लोग को ऑप्शन डी पे, ठीक है। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन करा हम लोग को कि किस वर्ष बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम की शुरुआत की गई थी? इन विच ईयर्स Beti Bachao Beti Padhao scheme was started. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो अपना आंसर होने वाला है 2015, ऑप्शन बी हम लोग को जो है बिल्कुल करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा हम लोग किस योजना के तहत स्नातक पास लड़कियों को पच्चीस हजार की छात्रवृत्ति दी जाती है? सबको पता होगा कन्या उत्थान योजना, आंसर ए पे हम लोग करेक्ट करना है। Under which scheme graduate graduated pass girls are given a scholarship of yes twenty five thousand, correct answer Kanya Utthan Yojana. Next question का हम लोग को मनरेगा योजना के तहत एक वयस्क को ग्रामीण क्षेत्र में एक साल में कितने वर्ष तक कितने कितने दिनों की रोजगार की गारंटी दी मतलब दी जाती है? तो अपना आंसर होने होने वाला है ऑप्शन सी 100 दिन तक। क्या हो जाएगा क्वेश्चन नाइन का ऑप्शन सी हो जाना चाहिए। Under the MNREGA scheme how many days of employed is the guarantee to an adult in a rural area in a year? So correct answer hundred days. Question दस पूछेगा 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष स्त्री अनुपात जो है वो क्या है? हजार नौ सौ चालीस का रेशियो है। ऑप्शन हम लोग को बी पे करेक्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है हम लोग को कि निम्न में से कौन सी योजना ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार के लिए प्रशिक्षण देता देने के लिए कार्यान्वित की गई है? बताओगे आप लोग। क्वेश्चन ग्यारह का आंसर क्या हो जाएगा? तो अपना आंसर जो होने वाला है वो हो जाएगा option D TRYSEM. Option D पे हम लोग को जो है बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट करना है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो कर हम लोग को कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति जो है वो कौन सी है? बताओगे क्वेश्चन बारह का क्या हो जाएगा? तो सबसे बड़ी जनजाति भील हो जाएगा, ऑप्शन ए पे आप लोग को करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का हम लोग को बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत एक बच्चे के रूप में एक बच्चे के रूप में पात्र होने के लिए अधिकतम जो आयु है वो क्या है? तो ये हो जाएगा आपका चौदह वर्ष, ऑप्शन सी पे हम लोग को जो है करेक्ट करना है। आगे क्वेश्चन कर हम लोग को कि बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत उन्नीस सौ छियासी के उल्लंघन के लिए न्यूनतम कारावास की अवधि जो है वो क्या है? क्वेश्चन फोर्टीन के जो अपना आंसर होगा वो दो वर्ष तक जो है सजा मिलेगा बाल को, अगर बाल मतलब बाल श्रम यानी बच्चों से जो चौदह वर्ष के जो कम ईयर्स के बच्चे हैं उससे अगर काम लिया जाए तो दो वर्ष की सजा दी जाएगी उसके गार्जियन को। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन कर हम लोग को निम्न में से कौन संयुक्त परिवार के विघटन के लिए जिम्मेदार नहीं है? फिफ्टीन का जो आंसर होने वाला है ऑप्शन बी औद्योगिकरण, ऑप्शन बी पे हम लोग को जो है करेक्ट करना है। क्वेश्चन करें हम लोग को जाति व्यवस्था में जीवन अस्थायी का चुनाव आमतौर पर जो होता है वो किस प्रकार से होता है? सिक्सटीन का जो आपको आंसर चुनना है अंत विहार क्या हो जाएगा अंत अंत विवाही, ऑप्शन ए पे हम लोग को करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें हम लोग को निम्न में से कौन भ्रष्टाचार का कारण नहीं है? भ्रष्टाचार का कारण कौन नहीं हो सकता है?
तो देखो यहाँ पे हमारा जो आलसीपन ये कोई भ्रष्टाचार का कारण नहीं हो सकता है, बाकी राजनीतिक अपराधीकरण हो सकता है, काल बाजारी हो सकता है, विलासी जीवन हो सकता है, आलसीपन नहीं होगा, वो तो खुद आलसीपन है, तो आलसीपन में क्या भ्रष्टाचार करेगा। निम्न में से कौन जो है बाल शोषक का स्वरूप है? बाल शोषक का स्वरूप अट्ठारह क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का होगा उपयुक्त सभी जो है जिसकी वजह से बाल शोषक का जो है स्वरूप हो सकता है, शारीरिक हो सकता है, यौन हो सकता है, भावनात्मक हो सकता है, सभी पे हम लोग को जो है करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का हम लोग को मद्यपान का क्या इलाज हो सकता है? मद्यपान का जो है इलाज क्या हो सकता है? उन्नीस नंबर क्वेश्चन को बताएंगे हम लोग। अस्पताल में, ये बिल्कुल सही है, सौ अभिप्रेरणा, परिवार की भूमिका, ऑप्शन डी हम लोग को जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें हम लोग को, निम्न में से कौन व्यक्त जो है सही है? इनमें से कौन जो व्यक्ति जो कि सही है? ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, एच आई वी एड्स का कारण बनता है, ठीक है, एच आई वी जो होता है वो एड्स के कारण बनता है, तो ये तो बिल्कुल हम लोग को सही लग रहा है, आंसर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एड्स एच आई वी का कारण बनाता है, ये ऑप्शन ए ही हम लोग का करेक्ट होगा। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को कि किसने कहा संस्कृति पर्यावरण का मानव निर्मित भाग है? 21 का क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर होगा E B Tylor, answer A पे आप लोग को करेक्ट करना है। क्वेश्चन का किन्होंने समाजशास्त्र के वैज्ञानिक अध्ययन के विचार का जो है बीड़ा उठाया, तो किसने उठाया था? तो बोलेंगे सर आंसर सी होगा अगस्त कॉम्टे, ठीक है। क्वेश्चन तेईस का समाजशास्त्र को किस क्रांति का उपज कहा जाता है? 23 को देखेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है फ्रांसीसी, आंसर सी हम लोग को जो है बिल्कुल करेक्ट करना है। किसने कहा मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? 24 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अरस्तु, ठीक है, ऑप्शन बी पे हम लोग को करेक्ट करना है। क्वेश्चन करा हम लोग को जाति की परिस्थिति, जाति की परिस्थिति किस प्रकार की परिस्थिति का एक उदाहरण है? 25 का जो आप लोग को करेक्ट करना है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए यानी परदत्त, ठीक है, ऑप्शन ए पे करेक्ट करना है। क्वेश्चन करा हम लोग को समाजशास्त्र मनुष्य के किस स्वरूप पर प्रकाश डालता है? तो देखो यहाँ पे 26 का जो अपना आंसर होने वाला है हो जाएगा ऑप्शन बी सामाजिक, करेक्ट आंसर बी पे लगाना है। क्वेश्चन करा हम लोग को कि मुंडा विद्रोह जो है किस क्षेत्र में हुआ था? 27 देखेंगे यहाँ पे, 27 का जो आप लोग को करेक्ट आंसर करना है, सबको पता होना चाहिए, मुंडा विद्रोह छोटा नागपुर रांची, आंसर बी पे हम लोग को करेक्ट करना है। क्वेश्चन देखो करेक्ट क्वेश्चन अट्ठाईस, कृषि प्रधान समाज में किसकी मदद से सामाजिक नियंत्रण को जो है प्रयोग किया जाता था? 28 को आप लोग को जो करेक्ट आंसर करना ऑप्शन ए जागीरदार हमारा जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन करें हम लोग को यह तय करने का अधिकार किसे है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की सूची में किसे शामिल किया जाएगा? बताओ 29 का आंसर क्या करोगे? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा राष्ट्रपति हमारा जो है ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन आगे पूछ रखा हम लोग को कि किस कमेटी ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सरकारी नौकरी नौकरियों में जो है ओबीसी के लिए 27% आरक्षण की सिफारिश की थी। इस क्वेश्चन का जो आंसर बताना हम लोग को जो क्या हो जाएगा ऑप्शन बी बताना आप लोग को, BP Mandal committee, answer B पे हम लोग को राइट करना है। क्वेश्चन करें 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में स्त्रियों का साक्षरता दर क्या है? तो इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आंसर का चौहत्तर प्रतिशत।
स्त्रियों की साक्षरता क्या हो जाएगा चौहत्तर, ऑप्शन सी हो जाएगा इकतीस का ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, हिंदू पौराणिक कथा में मृत्यु के देवता कौन है? तो देखो यहाँ पे थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का जो आंसर था ना वो हो जाएगा यम, ऑप्शन सी पे हम लोग कहते हैं, जिसको हम लोग यमराज भी कहते हैं। चलो कह रहा है कि किन के प्रयासों से हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में लागू हुआ था? तैंतीस नंबर क्वेश्चन का जो आंसर बताना आप लोग को option B Ishwar Chandra Vidyasagar, B पे हम लोग को करेक्ट करना है किनके प्रयास से हिंदू विधवा हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में लागू हुआ था, तो आंसर बी पे हम लोग करेक्ट करना है। क्वेश्चन कर हम लोग को बिहार के शिक्षा मंत्री कौन है? तो बिहार के शिक्षा मंत्री चौंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर सी बताना हम लोग को, बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर अशोक वीपी सिंह। यहाँ पे आपको करंट के हिसाब से एक बार ढूंढ लेना है, ठीक है। बिहार के शिक्षा मंत्री कौन जगह चौंतीस का, एक बार आप लोग इसको कंफर्म करो इस क्वेश्चन पे, क्योंकि करंट में भी कौन है देख लो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस अधिनियम को, एक मिनट मैं ही आप लोग को ढूंढ के दे देता हूँ, पता चला कि आप लोग बोलेंगे कि छोड़ दिया। तो इस क्वेश्चन का जो आप लोग को आंसर जो है ऑप्शन सी में ही लगाना है, ठीक है, चंद्रशेखर। और फिलहाल एग्जाम से पहले एक बार थोड़ा सा आप लोग चेकआउट कर लेंगे उस टाइम चेंज हुआ कि नहीं, अभी तो मुझे देखने को चंद्रशेखर ही मिल रहा है, ठीक है। आगे क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने हिंदुओं में बहु विवाह को गैर कानूनी घोषित किया गया। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का आप लोग को जो आंसर करना है आ, क्या हो जाएगा थर्टी फाइव का, तो ऑप्शन बी पे लगाना है हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, ठीक है, ऑप्शन बी पे हम लोग करेक्ट करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को अगर कोई लड़की बिहार इंटरमीडिएट परीक्षा में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होती है तो उसे कितनी छात्रवृत्ति मिलती है? तो पता होगा आप लोग को इस क्वेश्चन का आंसर पच्चीस हजार हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी पे हम लोग को करेक्ट करना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन करा हम लोग को सिखों के गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल जो है कहाँ पे है? तो आपको बताना है ऑप्शन सी पटना, बिल्कुल इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। आगे देखते क्वेश्चन करा हम लोग को आ, किस अधिनियम ने महिलाओं को अपने पिता के पैतृक संपत्ति पर अधिकार दिया? थर्टी एट नंबर क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए हिंदू उत्तराधिकारी संशोधन अधिनियम दो हज़ार पाँच। आगे क्वेश्चन करा हम लोग को कि किस वर्ष अटल पेंशन योजना लागू की गई थी? उनचालीसवें क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंद्रह, बिल्कुल आप लोग को राइट आंसर बताना है। आगे देखते हैं संस्कृत के भौतिक और अभौतिक संस्कृति में किससे आ, किसने बांटा? क्वेश्चन चालीस को देखेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को ऑप्शन डी बताना है, वर्ण ऑप्शन डी हम लोग का जो है बिल्कुल करेक्ट होगा। आगे क्वेश्चन करा हम लोग को स्थानीय स्वशासन संस्था किस वर्ग के लिए सभी पदों पर का, आ, कम से कम जो एक तिहाई पद आरक्षित है? क्वेश्चन इकचालीस को देखेंगे, इस क्वेश्चन का जो आपको आंसर बताना ऑप्शन बी महिला हमारा जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को वाणी बुद्धि और विद्या की देवी कौन है? क्वेश्चन बयालीस को देखेंगे, इस क्वेश्चन का जो आप लोग को जो आंसर बताना है क्या हो जाएगा बयालीस का ऑप्शन ए सरस्वती हमारा जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
आगे देखते हैं क्वेश्चन यहाँ पे तैंतालीस पूछा हम लोग को दसवें सिख गुरु जो है कौन थे। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दसवें सिख गुरु की बात करें तो ऑप्शन बी जगह गुरु गोविंद सिंह हमारा जो है बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते क्वेश्चन करें हम लोग को कि निम्न में से कौन भारतीय समाज शास्त्री नहीं है। चौवालीस में क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को बताना है ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल क्या होगा डर्बिन, ठीक है। डर्बिन क्या होगा भारतीय समाजशास्त्री नहीं है। आगे देखते क्वेश्चन हम लोग निम्न में से आद्रवेतों की पुस्तक कौन सी है। पैंतालीस में क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का जो आंसर बताना है हम लोग को option B caste class and power, option B जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट बताना है। आगे देखते क्वेश्चन करा हम लोग को बिहार में सर्वप्रथम समाजशास्त्र की पढ़ाई किस विद्यालय से शुरू हुई थी। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या करेंगे तो 46 का जो अपना आंसर होने वाला है ऑप्शन डी पटना विश्वविद्यालय करेक्ट आंसर करना आप लोग को। आगे देखिए हम लोग को ब्राह्मण के किस अंग से क्षत्रिय की उत्पत्ति मानी गई है। तो 47 नंबर क्वेश्चन को आप लोग को जो टिक लगाना है वो जगह जांग, ऑप्शन सी हमारा जो करेक्ट होगा। आगे करें हम लोग को भारतीय समाज में जन आ, जन अधिक अधिक्य का मूल जो है कारण क्या है। जनाधिक्य का मूल कारण जो हो सकता है वो क्या हो सकता है। 48 नंबर क्वेश्चन देखिए पे प्रजनन शक्ति पे आप लोग को करेक्ट करना है। आगे बढ़ते कर हम लोग को निम्न से कौन सामाजिक नियंत्रण का औपचारिक साधन है। सामाजिक नियंत्रण का औपचारिक साधन की बात करें तो कानून ही आपको जो है करेक्ट लगाना, ऑप्शन बी। संस्कृति संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी थी, तो इसकी अवधारणा आपको लगाना है M N Srinivas, option B पे हम लोग को टिक मारना है। आगे देखते हैं हम लोग को कि सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार समस्या किस दशा से संबंधित है, किस दशा से संबंधित है तो वो जगह नैतिक पतन से, आंसर ए हमारा राइट होगा। आगे देखते हैं किसने कहा सामाजिक संबंधों में होने वाले परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन कहते हैं, किसने कहा था, तो ये कहा था अपना मैकाइवर एवं पेज, आंसर ए राइट करना आप लोग को। भारत में कौन सा छोटा अल्पसंख्यक समूह है, इनमें से कौन सा छोटा अल्पसंख्यक समूह है, वो जगह जैन, आंसर सी पे करना। करा निम्न में से कौन भारतीय समाज की विशेषता है, भारतीय समाज की विशेषता यहाँ पे तो जगह पुरुषवाचक अनेकता का एकता बिल्कुल सभी जगह, ऑप्शन डी हम लोग को करेक्ट करना है। कौन एक जो है प्रजनन मूलक परिवार की स्थापना की समाज द्वारा मान्यता प्राप्त विधि है। देखो तो यहाँ पे पचपन का आंसर आप लोग ने सी बताया, विवाह, ऑप्शन सी आप लोग को जो है करेक्ट करना है। हिंदू विवाह एक संस्कार है, किसने कहा ये। 56 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर था जी एस घुरिये ने, किसने कहा ये, जी एस घुरिये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा हम लोग को कि पुनर्जन्म की अवधारणा किस धर्म से संबंधित है। 57 क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए हिंदू हमारा जो है बिल्कुल करेक्ट होगा। आगे क्वेश्चन कह रहा हम लोग को कि निम्न में कौन जाति व्यवस्था की मौलिक विशेषता नहीं है। 58 को देखेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आपको ऑप्शन बी पे लगाना है गतिशीलता, जो कि बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा हम लोग को निम्न में से कौन सामाजिक स्तरीकरण का आधार नहीं है? 59 क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है वो जाएगा आपका ऑप्शन डी प्रतिस्पर्धा, जो कि बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। कर हम लोग को संस्कृतिकरण की अवधारणा निम्न में से किससे घनिष्ठ रूप से संबंधित है? क्वेश्चन 60 का जो करेक्ट आंसर होगा वो जाएगा ऑप्शन ए संदर्भ समूह, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगी। आगे देखते हैं 61 कर हम लोग को कार्ल मार्क्स के अनुसार वर्ग की सदस्यता निर्भर करती है वो किस पर करती है? 61 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी उत्पादकता के साधन हमारा बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, 62 नंबर क्वेश्चन कह रहा है जातीय स्तरीकरण की व्यवस्था किस पर आधारित है? तो इस क्वेश्चन का जो आप लोग को जो करेक्ट करना है ऑप्शन मेरे ख्याल से बी होगा, चतुर्थ वर्ण, है ना, ऑप्शन बी पे करेक्ट करते हैं। आगे कर हम लोग को निम्न से कौन विभेदीकरण के स्वरूप को प्रदर्शित करता है, ना कि आ, ना कि स्तरीकरण के। तो यहाँ पे देखो तो आप लोग 63 का आंसर क्या कर रहे हो, देखो तो निम्न में से कौन विभेदीकरण के स्वरूप को प्रदर्शित करता है, ना कि स्तरीकरण। चलो ऑप्शन डी पे टिक करता हूँ। आगे देखते क्वेश्चन हम लोग को निम्न में से कौन राज्य की मुख्य विशेषता नहीं है। 64 देखिए यहाँ पे 64 का जो आंसर था हम लोग को राजनीति व्यवस्था, ऑप्शन डी हम लोग को जो है करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को कि history of caste in India नामक पुस्तक के लेखक कौन है। 65 का जो आप लोग को आंसर करना है ऑप्शन सी जो है जी एस घोड़िए, ऑप्शन सी पे हम लोग को जो है करेक्ट करना है। क्वेश्चन कह रहा है महात्मा गांधी के दांडी यात्रा का संबंध भारत के किस प्रदेश से? सबको पता होगा दांडी जो कि गुजरात से है। ऑप्शन डी हम लोग को जो एब्सोल्युटली करेक्ट करना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा हम लोग को कि निम्न में से कौन संस्था का उदाहरण नहीं है, कौन संस्था का उदाहरण नहीं है। 67 का जो आंसर था ना हम लोग को मन, मित्र मंडली, ऑप्शन डी हम लोग को जो है करेक्ट करना है। करा कि वर्ग व्यवस्था की शुरुआत जो है वो कब होती है, ये कब हुई थी। 68 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, वर्ग व्यवस्था की शुरुआत हुई थी पूर्ण वैदिक काल से, ऑप्शन सी वर्ण व्यवस्था की शुरुआत पूर्ण वैदिक काल से। कर हम लोग को कि लैंगिक स्तरीकरण की अवधारणा किन के बीच स्तरीकरण के संदर्भित करता है। 69 क्वेश्चन देखिए, इसका जो मेन जो आ, होता है वो लिंगों का, ऑप्शन बी। ठीक है, लैंगिक स्तरीकरण की अवधारणा किन के बीच स्तरीकरण के संदर्भ करता है, तो लिंगों की ऑप्शन बी पे ही करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा हम लोग को कि निम्न में से कौन युवा गृह नहीं है, इनमें से कौन की युवा गृह नहीं है। 70 का जो आपको जो आंसर बताना है ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा गोतुल। ठीक है, 70 का ऑप्शन सी। आगे देखते क्वेश्चन करा हम लोग को, निम्न में से किन्होंने सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत का समर्थन किया। 71 का जो आपको करेक्ट आंसर करना है, बताओ क्या बताओगे 71 का। चलिए सेवेंटी वन का आपको करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए सोरोकिन हमारा जो है राइट आंसर होगा। सेवेंटी टू देखिए करा निम्न में से कौन महिला के उत्थान के लिए जिम्मेदार नहीं है। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का जो आप लोग को जो करेक्ट आंसर करना है वो क्या हो जाएगा, सेवेंटी टू का मेरे ख्याल से ऑप्शन बी होगा स्वामी दयानंद, ठीक है। आगे देखते हैं सेवेंटी थ्री का निम्न में कौन अनुसूचित जातियों के लिए प्रयुक्त अभिव्यक्ति नहीं है। सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर हमारा डी हो जाएगा, आंतरिक जातियां बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कह रहा है हम लोग को कि लोकसभा और राज्य विधानसभा में कितने प्रतिशत सीट अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित है, पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन सी पंद्रह प्रतिशत सीट, ठीक है। आगे देखिए कह रहा है हम लोग किस अनुच्छेद के अनुसार बिहार, मध्य प्रदेश और उड़ीसा में जनजातीय कल्याण मंत्रालय का प्रावधान है। 75 को जो आपको लगाना है अनुच्छेद एक सौ चौसठ, ऑप्शन बी हमारा राइट होने वाला है। क्वेश्चन कराइए कौन निम्न में कौन कमेट क्या कहते हैं, निम्न में कौन कामटे के त्रिस्तरीय सिद्धांत का तीसरा स्तर है। 76 का जो आंसर बताना आप लोग को प्रत्यक्षवाद, ऑप्शन बी राइट करना है। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को निम्न में कौन भारतीय समाजशास्त्री नहीं है, इनमें से कौन भारतीय समाजशास्त्री नहीं है, मर्टन, ऑप्शन डी करेक्ट करना है। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है। 78 का जो आप लोग को आंसर लगाना है वो पंडित नेहरू हमारा जो आंसर डी बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को समाज किस नेटवर्क का प्रतीक है, समाज जो है वो किस नेटवर्क का प्रतीक है। 79 का आंसर का मानव संबंध बिल्कुल आप लोग को जो है करेक्ट करना है। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को कि लघु एवं वृहद परंपरा के आधार पर किन्होंने सामाजिक परिवर्तन को विश्लेषित किया, बताओ। क्वेश्चन 80 का आंसर क्या करोगे, तो इस क्वेश्चन का जो आप लोग को जो आंसर लगाना है ऑप्शन बी रॉबर्ट रेडफील्ड बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए। क्वेश्चन देखिए आगे कह रहा है हम लोग को निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसे अपने आंदोलन में प्राचीन भारत में त्रिस्तरीय सॉरी प्राचीन भारत में स्त्रियों की शानदार स्थिति बताई है। 81 नंबर क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का जो आप लोग को आंसर करना है ऑप्शन यहाँ पे सी ब्रह्म समाज, ठीक है। क्वेश्चन 82 हम लोग को अगस्त कॉम्ट के अनुसार समाजशास्त्र सबसे नजदीक है वो किस चीज की, किस चीज की, तो ये जीव विज्ञान ऑप्शन सी पे करेक्ट करना है। करा कि फ्रांसीसी क्रांति के समय फ्रांस के राजा कौन थे, उस टाइम पे जो फ्रांस के राजा थे वो थे लुई आ, लुई क्या होगा ये लुई सिक्स है ना, लुई सिक्स हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए सिक्स नहीं है यार, ये तो क्या बोलते हैं इसको सोलह हो जाएगा, लुई सोलह, ठीक है। ये मतलब रोमन में लिखा है तो मुझे लगा मतलब मुझे ही लगा क्या मतलब ये रोमन में सोलह लिखा हुआ, ठीक है। ये टेन है, ये फाइव है और ये वन है, तो फाइव वन सिक्स हो गया ये, और ये टेन यानी सोलह हो गया, लुई सोलह, ठीक है, ऑप्शन ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन पूछ रहे हम लोग को कि किन्होंने समाजशास्त्र के आ, सामान्य किन्होंने समाजशास्त्र के सामान्ययात्मक संप्रदाय का नेतृत्व किया। 84 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आपको ऑप्शन सी लगाना है, पैरेटो हमारा राइट होगा। कह रहा है कि कॉम्ट के विज्ञान के कॉम्ट के विज्ञान के संस्करण संस्करण के सिद्धांत में कौन सबसे पहले आता है, कौन सबसे पहले आता है, गणित, ऑप्शन बी पे लगाना है। आगे देखते हैं हम लोग को जजा क्या कहते हैं, जजमानी प्रथा की मूलभूत विशेषता किसके विनिमय पर आधारित है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को बताना है वस्तु एवं सेवा हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन क्रम लोग को किसने जाति तथा जाति प्रथा की उत्पत्ति के प्रजातीय दृष्टिकोण को प्रस्तुत किया? 87 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जगह रिजले, ऑप्शन बी हम लोग को करेक्ट करना है। आगे देखते हैं करा कि निम्न में से किन्होंने मद्यपान का परि, परिणाम नहीं कहा जाता है? निम्न में से किन्हें मद्यपान का परिणाम नहीं कहा जा सकता है? अट्ठासी का जो आंसर होने वाला है वो जाएगा ऑप्शन बी अपराधों में कमी। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन करा हम लोग को, जनता दल की सरकार ने सर्वप्रथम किस वर्ष मद्य निषेध की नीति भारत में लागू किया? चलो 89 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए 1977 हमारा बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन का हम लोग को बिहार बेरोजगारी भत्ता कानून किस वर्ष लागू हुआ था? क्वेश्चन 90 का जो आंसर होने वाला है वो जाएगा 2017 हमारा जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा 2017। 91 का समाजशास्त्र के जनक अगस्त कॉम्ट किस देश के निवासी थे? इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी फ्रांस हमारा जो है बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन 92 करके भारतीय समाज पर उपनिवेशवाद का आ, कैसा प्रभाव देखा गया? 92 का जो आप लोग को जो आंसर करना है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का विकास, ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी। ठीक है, आगे देखते क्वेश्चन हम लोग को भारतीय संस्कृति की आ, संस्कृति के निम्न से कौन सी विशेषता है? चलो 93 नंबर क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का जो आंसर बताना हम लोग को इनमें से सभी बिल्कुल करेक्ट करना है। 94 करा हिंदू विवाह के किस स्वरूप में एक जोड़े बैल एवं गाय की मांग की जाती है? देखो तो 94 का अपन लोग क्या आंसर करेंगे, आर्ष विवाह, ऑप्शन सी बताना आप लोग को। उस व्यवस्था को क्या कहा जाता है जो सौ जनों के परस्पर संबंधों को नियमित करती है, किसको कहा जाता है? 95 का जो आपको आंसर बताना है ऑप्शन ए जगह नातेदारी हमारा जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन करें हम लोग को कि मैसी नातेदारी की किस श्रेणी में आता है? मैं मौसी जो है नातेदारी की किस श्रेणी में आता है? 96 का जो आप लोग को जो करेक्ट करना है वो हो जाएगा हमारा प्राचीन भारतीय समाज कितने वर्णों में विभाजित है? तो प्राचीन भारतीय समाज चार वर्णों में विभाजित है। करा कि समाजशास्त्र का जन्म किस देश में हुआ था? तो समाजशास्त्र का जन्म की बात करें तो हो जाएगा ये फ्रांस, ऑप्शन डी। करें हम लोग को आ, मुसलमानों में निम्न में से कौन सा विवाह अस्थाई है? ठीक है, सॉरी अस्थाई है। तो अस्थाई विवाह की बात करें तो मुताह जो कि अस्थाई विवाह है, ऑप्शन सी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को कि अस्पृश्यता।
श्रीपसता अपराध अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? बताइए यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो हंड्रेड नंबर क्वेश्चन का आपको ऑप्शन ए लगाना है, उन्नीस सौ पचपन। तो हम लोगों ने यहाँ पे टोटल हंड्रेड एमसीक्यू को कंप्लीट कर चुका है। आपको ये सारे अच्छी तरह से याद कर लेना है, रिवीजन करना है। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। अगर वो आपका आंसर होगा जो भी, तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। कमेंट बॉक्स आप लोग जरूर करेंगे उसका आंसर। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट आप लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी लेना है, तो आप लोग फटाफट से इसको लाइक करेंगे जल्दी से। और बाकी पीडीएफ के लिए आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी और सारे सब्जेक्ट के आप लोग को model paper का भी लिंक मिल जाएगा। सारा चीज़ का आप लोग डिस्क्रिप्शन जरूर चेकआउट करेंगे, ठीक है। तो सब्जेक्टिव आप लोग को चाहिए ना, तो सब्जेक्टिव मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। और आपको होमवर्क बनाना है ईमानदारी से, क्योंकि होमवर्क बनाएंगे तो आपको जो प्रैक्टिस होगा आप लोग देख पाएंगे कितने क्वेश्चन आपसे बन पा रहा है, सॉल्व हो पा रहा है। और आप लोग इसको रिसर्च करेंगे, खोजेंगे ना, तो आपको और जानकारी मिलेगी और कुछ आपको जानने को मिलेगा। इसलिए होमवर्क बनाने से बहुत सारे बेनिफिट होने वाला है। आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर पाएंगे, लिख पाएंगे तो लिखने की आदत हो पाएगी। एग्जाम में कोई ऐसा क्वेश्चन जो नहीं आता, आप लोग अगर होमवर्क बनाने की आदत हो गया ना, तो एग्जाम भी आप लोग ईजिली क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। फिलहाल वन से लेकर चार तक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद पाँच से लेकर के आठ तक का आप लोग को स्क्रीनशॉट लेना, नहीं दिख रहा है आठ ना, आठ दिख रहा है, चलो पाँच से लेकर आठ तक का लेना है। उसके बाद आप लोग को नौ से लेकर के चौदह तक तो नहीं दिख रहा आप लोग, तेरह तक ले लीजिए, ठीक है। नौ से लेकर के तेरह तक ले लीजिए, क्या चौदह तक ही ले लीजिए, ये लो आप लोग, आपको दिख रहा होगा नौ से लेकर के चौदह तक, ठीक है। ले लिए आप लोग, नहीं दिख रहा है और थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, ये लो अब दिख रहा है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। आगे आप लोग को जो है पंद्रह से लेकर के उन्नीस तक लेना है, ठीक है। पंद्रह से उन्नीस तक ले लिया आप लोगों ने। उसके बाद आप लोग को बीस से लेकर के चौबीस तक लेना है, बीस से चौबीस ले लिया। उसके बाद आप लोग को पच्चीस से लेकर के अट्ठाईस तक लेना है, उनतीस तक दिख रहा है तो उनतीस तक ले लीजिए, चलिए दिख रहा है। उसके बाद आप लोग को तीस नंबर लेना है और ये फाइव मार्क्स और क्वेश्चन है, इसको देखना है आप लोग को। एंड इकतीस नंबर देख लीजिए। उसके बाद आप लोग को पैंतीस तक स्क्रीनशॉट लीजिए, बत्तीस से पैंतीस, ठीक है। उसके बाद छत्तीस से अड़तीस, ये सारे चीज क्वेश्चन को आप लोग को होमवर्क बनाना है ईमानदारी के साथ। कितना क्वेश्चन आप लोग से बन पा रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इसमें से कितना क्वेश्चन आप लोग सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव में सही किए ये भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और नेक्स्ट सब्जेक्ट आप लोग क्या चाहिए, सारे चीज आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख देंगे। वीडियो कैसा लगा सब कुछ आप लोग को इसका जो आंसर कमेंट बॉक्स में आप लोग को बताना है, ठीक है। चलिए क्लास को एंड करते हैं, सबको लाइक कर देंगे जितने बच्चे आप लोग जुड़े थे, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे, ठीक है, ताकि और भी आपके दोस्त इस चीज से बेनिफिट मिल आ, मतलब बेनिफिट ले सके। क्लास में ये तक एंड करते हैं, जो भी आपका डिमांड हो जरूर बताइएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप लोग जरूर चेकआउट करेंगे, ठीक है। जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching.